नमस्कार साथियों, मेरा नाम है आर के सिंह। संस्कृति आईएएस के PLACES IN NEWS प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इस सीरीज़ में हम चर्चा में रहने वाले स्थानों के बारे में मानचित्र के माध्यम से उन पर प्रकाश डालते हैं। आज इसी श्रृंखला के क्रम में जिस प्लेस के बारे में हम चर्चा करने वाले हैं वो प्लेस है अफ्रीका महाद्वीप का Afar Triangle. क्योंकि अगर देखें तो पिछले काफ़ी दिनों से ये क्या है कि ये क्षेत्र काफ़ी चर्चाओं में बना हुआ है, तो आज हम इससे जुड़े हुए जो भी पहलू होंगे उन पर मानचित्र के माध्यम से प्रकाश डालेंगे। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि ये जो अफ्रीका महाद्वीप का जो Afar Triangle है, आखिर ये चर्चाओं में क्यों बना हुआ है। तो हाल की घटनाओं की बात करें तो इसमें क्या है कि अभी हाल ही में जो भूवैज्ञानिक है इन्होंने भूगर्भिक या भौमिकी कुछ निष्कर्ष निकाले हैं। इन्होंने ये कहा है कि अफ्रीका का जो अफार ये ट्रायंगल है, इस क्षेत्र में आने वाले लगभग पाँच से दस मिलियन वर्षों में एक नए महासागर की उत्पत्ति हो सकती है। यानी कि जो भूवैज्ञानिक थे उन्होंने एक संभावना व्यक्त की कि इस Afar Triangle में क्या है कि आने वाले लगभग पाँच से दस जो मिलियन वर्ष हैं उसमें क्या है कि यहाँ पर एक नया महासागर या कह सकते हैं कि छठा जो महासागर है उसकी उत्पत्ति हो सकती है। जब से ये न्यूज़ आई है तब से क्या है कि ये पूरा जो क्षेत्र है Afar Triangle ये चर्चाओं में बना हुआ है। तो देख लेते हैं कि आखिर ये जो अफ्रीका महाद्वीप का जो Afar Triangle है, आखिर इसकी जो अवस्थिति है, जो लोकेशन है वो कहाँ पर है। तो अगर हम अफ्रीका महाद्वीप में आए, अगर हम अफ्रीका महाद्वीप में आए तो इस महाद्वीप के जब हम पूर्वी छोर पर आते हैं, पूर्वी भाग में आते हैं या कहिए तो उत्तर पूर्वी भाग में अगर हम आते हैं तो क्या है कि यहाँ पर जो हॉर्न ऑफ कंट्री जो क्षेत्र है वहीं पर ये Afar Triangle देखने को हमें मिलेगा। क्योंकि इसका जो आकार है वो क्या है कि वो एक त्रिभुज के आकार में है, इसी कारण से क्या है इसको Afar Triangle बोलते हैं। दूसरी बात करें कि इसकी जो अवस्थिति है आखिर वो किन देशों में पड़ती है, तो यहाँ पर क्या है कि आपको इरिट्रिया देखने को मिलेगा, जिबूती देखने को मिलेगा और इसी के साथ यहाँ पर इथोपिया और सोमालिया देखने को मिलेगा। तो ये देश है जिनकी या जिन देशों में क्या है कि इस Afar Triangle का विस्तार देखने को हमें मिलता है। इसी के साथ क्या है कि ये जो ट्रायंगल है इसका विस्तार आपको रेड सी, लाल सागर में और सीमित स्तर पे अगर हम देखें तो यहाँ पर क्या है कि ये जो सोमालिया का जो पठार है वहाँ पर भी देखने को मिलेगा। और इसी के साथ क्या है कि यहाँ पर जो दनाकिल माइक्रोप्लेट है इस क्षेत्र में या इस ब्लॉक में भी इसका विस्तार है। और यहीं पर क्या है कि अली सबी, यहाँ पर अगर देखेंगे तो अल या अली सबी जो ब्लॉक है यहाँ या इस क्षेत्र में भी इसका विस्तार है। तो मूल रूप से अगर देशों की बात करें तो इरिट्रिया, जिबूती, इथोपिया, सोमालिया में इसका मूल रूप से विस्तार है। दूसरी अगर हम बात करें तो यह क्या है कि जो पूर्वी अफ्रीका की जो रिफ्ट वैली है उसका भी ये क्या है कि एक भाग है, यानी कि जो ईस्ट अफ्रीकन रिफ्ट जो क्षेत्र है, ये जो प्रणाली है उसका भी ये एक प्रमुख भाग है। और इसी में अगर हम बात करें कि जो हॉर्न ऑफ अफ्रीका का जो स्थित ये आफार जो ट्रायंगल है, ये क्या है कि यहाँ पर तीन प्रमुख विवर्तन की जो प्लेटें हैं वो भी यहीं पर अवस्थित है। अगर उन तीन जो तीन विवर्तन की प्लेटें हैं उनकी अगर हम बात करें कि आखिर यहाँ पर प्रमुख रूप से कौन-कौन सी प्लेटें देखने को मिलती हैं, तो हमें क्या है कि नूबियन जो प्लेट है वो देखने को मिलेगी, दूसरी जो है वो सोमालियन प्लेट देखने को मिलेगी, और तीसरी क्या है कि यहाँ पर हमें अरेबियन जो प्लेट है वो देखने को मिलेगी। तो ये एक महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन है इस क्षेत्र के लिए। दूसरी अगर हम बात करें तो ये क्या है कि इसका जो विस्तार है ये क्या है कि आफार क्षेत्र से लेकर जो पूर्वी अफ्रीका का भाग है वहां तक ये फैला हुआ है। और इसका अपना एक कह सकते हैं कि एक भूगर्भिक इतिहास भी है, जियोलॉजिकल इसकी अपनी एक हिस्ट्री है, इसका अपना एक सिग्निफिकेंस है। और अगर हम बात करें तो जो पूरा पाषाणकालीन है उसके दृष्टिकोण से देखें तो यहाँ पर क्या है कि जो होमोनिन जीवाश्म है उनके नमूनों की खोज की गई थी। तो ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकता है कि यहाँ पर क्या है कि इसके अगर महत्व की बात करें तो ये जो क्षेत्र है ये क्या है कि जो पूरा पाषाणकालीन होमोनिन जो जीवाश्म नमूने हैं उनके खोज के दृष्टिकोण से भी क्या है कि ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। और इसी कारण से क्या है कि अगर हम देखें तो इस क्षेत्र में क्या है कि बहुत सारे सर्वे या कह सकते हैं कि यहाँ रिसर्च होते रहते हैं, जिसके कारण क्या है कि ये जो पूरा क्षेत्र है ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो हमने देख लिया कि आखिर जो ये Afar Triangle है आखिर ये कहाँ पर है। इसी से जुड़े हुए जो कुछ महत्वपूर्ण तथ्य है अगर उनकी हम बात करें तो इस जो ये वाला जो क्षेत्र है यहाँ पर क्या है, अगर कुछ घटनाओं की बात करें तो इस क्षेत्र में क्या है कि कई वर्षों से जो टेक्टोनिक मूवमेंट है, जो विवर्तनिकी संचलन है, वो लगातार क्रमिक रूप से अगर हम विवर्तनिकी संचलन की बात करें, जो टेक्टोनिक मूवमेंट है वो लगातार इस क्षेत्र में देखने को मिलेंगे। और इसी का परिणाम है कि वर्ष 2005 में अगर हम बात करें तो जो इथोपिया का जो पर्वतीय रेगिस्तानी क्षेत्र था वहाँ पर एक बड़ा भ्रंश देखने को मिला। ये क्या है कि अगर हम बात करें तो यहाँ पर एक बड़ा फॉल्ट उत्पन्न हो गया और मूल रूप से अगर हम बात करें कि ये जो भ्रंश उत्पन्न हुआ ये क्या है कि जो विवर्तनिकी कह सकते हैं, जो पृथक्करण है उसको ये प्रदर्शित कर रहा है। तो ये एक घटना देखने को मिली और इसको भी क्या है कि Afar Triangle से जोड़कर देखा जाता है। अब इसमें अगर हम बात करें कि आखिर जो अफार क्षेत्र है इसमें दरार के पीछे ये कारण क्या है, यानी कि काज क्या है, कारक कौन से है, तो अफ्रीका का जो पूर्वी भाग है इसके नीचे अगर हम बात करें, जो अफ्रीका है इसके पूर्वी भाग के नीचे अगर हम बात करें चट्टानों की, तो जो चट्टाने हैं वो क्या है कि काफ़ी गर्म है। ये जो चट्टाने हैं ये चट्टाने काफ़ी गर्म हैं और इन गर्म चट्टानों के द्वारा जो कह सकते हैं एक तरह से मैग्मा निर्मित होता है जिसको हम प्लूम बोलते हैं। ये यहाँ पर दरार होने के पीछे एक प्रमुख कारण है, क्योंकि ये जो मेंटल प्लूम बनता है इसका प्रभाव क्या होता है कि जो परतें हैं यानी कि ऊपर की जो परतें हैं उन पर दबाव उत्पन्न होता है और उसके कारण क्या है कि तनाव उत्पन्न होने के कारण यहाँ पर दरार उत्पन्न हो जाते हैं। यानी यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर क्रैक्स उत्पन्न होते हैं, फॉल्ट उत्पन्न होते हैं। और इसी के साथ बात करें तो ये जो पूरा क्षेत्र है चुंबकत्व की उपस्थिति के कारण भी क्या है कि महत्वपूर्ण है। और जो मैग्नेटिज्म होता है ये अगर प्रेजेंस है, इसकी अगर उपस्थिति है तो इस ये क्या है कि जो मैग्मा निर्माण होता है, जो मैग्मा का फॉर्मेशन होता है उसमें भी जो कह सकते हैं कि चुंबकत्व उसमें रोल महत्वपूर्ण निभाता है। और यही नहीं, जो मूवमेंट होता है उसमें भी चुंबकत्व का एक प्रमुख रोल होता है। और यहाँ पर क्या है कि इस पूरे क्षेत्र में कुछ ज्वालामुखी गतिविधियां भी देखने को मिलती है। जैसे अगर हम बात करें तो इस क्षेत्र में एटा एले जो ज्वालामुखी है उसके कारण क्या है कि इस क्षेत्र में अगर हम बात करें तो यहाँ पर एक महत्वपूर्ण ज्वालामुखी देखने को मिलेगी, जिसके कारण भी क्या है कि इस क्षेत्र में ये दरार उत्पन्न हो रहा है या इस ज्वालामुखी से जोड़कर इस दरार को देखा जा रहा है। दूसरी अगर हम बात करें कि ये कहा जा रहा है कि लगातार हो रहे इस भ्रंश के विस्तार के कारण क्या है कि आगामी वर्षों में यहाँ पर एक नया महासागर अस्थायी रूप से हो सकता है कि उत्पन्न हो जाए, जिसको क्या है कि अल्बर्टाइड अटलांटिक रिफ्ट नाम दिया जा रहा है। तो इस तरह से क्या है कि ये जो पूरा क्षेत्र है ये क्या है कि यहाँ पर जो मूल रूप से जो पानी या जो यहाँ उभार देखने को मिल रहा है या जो ये अफार क्षेत्र है यहाँ पर क्या है कि इस पूरे रिफ्ट वैली में जो यहाँ पर अदन की खाड़ी और इधर से लाल सागर के तरफ से जो बाढ़ का पानी आता है उससे भी जोड़कर इसको देखा जा रहा है। तो ये क्या है कि हमने देख लिया कि इस क्षेत्र में किस कारण से क्या है कि ये दरार उत्पन्न हो रहा है। इससे जुड़े हुए कुछ अन्य तथ्यों की बात करें तो यहाँ पर जो डनाकिल अफ़ार डिप्रेशन है, अगर इसकी हम बात करें तो इसके उत्तरी भाग में क्या है कि ये देखने को मिलता है। और मूल रूप से क्या है कि जो पूर्वोत्तर इथोपिया है वहाँ पर ये डिप्रेशन हमें देखने को मिलता है। और ये क्या है कि पृथ्वी पर जो सबसे गर्म प्लेसेस हैं उनमें ये शामिल है। और ये मूल रूप से क्या है कि जो समुद्र तल है उससे लगभग 100 मीटर ये नीचे का स्थान है। और इसी के साथ अगर हम बात करें तो इसका जो निर्माण हुआ है, यानी कि जो यहाँ पर दनाकिल जो प्लेन है इसका जो निर्माण हुआ है वो अंतर्देशीय जल निकायों के वाष्पीकरण से हुआ है। जैसा कि पहले ही हमने बताया कि यहाँ पर मेंटल प्लूम की स्थिति देखने को मिलती है, जिससे क्या है कि यहाँ का जो तापमान होता है वो अधिक होता है, जिससे यहाँ का जो जल है ये वाष्पीकृत हो जाता है, जिससे यहाँ पर बड़े स्तर पे अगर हम देखें तो यहाँ पर नमक देखने को मिलता है। और यही कारण है कि जो अफार क्षेत्र है यहाँ के आसपास के क्षेत्रों को जो नमक की प्राप्ति होती है वो इसी क्षेत्र से होती है। तो ये हमने देख लिया कि आखिर अफार क्षेत्र की अवस्थिति क्या है, इसके पीछे, इसके उत्पत्ति के पीछे जो यहाँ पर एक बड़ा फॉल्ट उत्पन्न हो रहा है उसके पीछे कौन से कारक महत्वपूर्ण है, और यहाँ पर जो दनाकिल जो अफार डिप्रेशन का उत्तरी भाग है वो क्या है। अब इसी अफार क्षेत्र से जुड़ा हुआ जो एक महत्वपूर्ण तथ्य हो सकता है जिसके बारे में हम चर्चा कर लेते हैं वो क्या है, वो है हॉर्न ऑफ़ अफ्रीका, जो बार बार चर्चाओं में आ रहा है कि जो अफार क्षेत्र है इसका जो विस्तार है ये मूल रूप से क्या है कि यहाँ पर जो इरिट्रिया है, जो इथोपिया है, जो सोमालिया है, जो जिबूती है, ये मूल रूप से क्या है कि हॉर्न ऑफ कंट्री कहे जाते हैं। यानी कि जो ये अफ्रीका महाद्वीप का ये जो पूर्वी भाग है ये एक तरह से क्या है कि एक सींग के आकार में है और इसका जो निर्माण होता है ये मूल रूप से इन चार देशों के द्वारा होता है और इसी कारण से इनको हॉर्न ऑफ़ अफ्रीका कंट्रीज हम बोलते हैं। ये मूल रूप से क्या है कि पूर्वी अफ्रीका का क्षेत्र है और अफ्रीका भूमि का सबसे कह सकते हैं कि ये पूर्वी विस्तार है। और इसी के साथ इसका जो मूल रूप से अगर हम देखें तो इसको सोमाली प्रायद्वीप के रूप में भी जाना जाता है, क्योंकि मूल रूप से यहाँ पर जो ये हॉर्न बनता है ये किसके कारण बनता है, ये जो सोमालिया कंट्री है उसी के कारण ये बनता है। अब यहाँ पर दो तीन चीज़ें आपको देखनी है। अगर हम लोकेशन की बात करें तो यहाँ पर क्या है कि आपको रेड सी देखने को मिलेगा, इसी के समीप क्या है कि गल्फ ऑफ अदन देखने को मिलेगा और इन दोनों के बीच में एक जल संधि हमें देखने को मिलेगी जिसको बाब अल मंदेब जल संधि बोलते हैं। बाब अल मंदेब जल संधि बोलते हैं। ये जो जल संधि है ये मूल रूप से क्या है कि इधर अगर आप आएंगे तो यहाँ पर क्या है कि जो जिबूती है, जो सोमालिया है, उसको यमन से ये अलग करती है, यानी कि यमन और इधर क्या है कि जिबूती और सोमालिया, इन दोनों को ये अलग करने वाली जल संधि है। जबकि क्या है कि रेड सी को गल्फ ऑफ अदन से ये जोड़ती है। यहाँ पर अगर बात करें तो दो तीन लोकेशन और आपको देखने को मिलेंगे। इधर आपको एक असल झील देखने को मिलेगी, यहीं पर क्या है कि ये लेक टाना झील है, इसकी भी अवस्थिति आपको ध्यान से देखना है। और इसके साथ क्या है कि इसमें भी जो अलग-अलग ये यहाँ पर देश हैं कि यहाँ पर इरिट्रिया है, जिबूती है, इथोपिया है, सोमालिया है, इनका जो क्रम है उत्तर से दक्षिण और पूरब से पश्चिम, ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकता है। और अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये जो बाब अल मंदेब जल संधि है, यहीं पर एक और लोकेशन अक्सर पूछता है, वो कौन सा है, तो यहाँ पर एक बंदरगाह आपको देखने को मिलेगा। ये क्या है, ये सोमालिया में अवस्थित एक महत्वपूर्ण बंदरगाह है जिसका नाम क्या है, बरबरा। ये अक्सर पूछता है। तो यहाँ पर क्या है कि एक बरबरा तटीय क्षेत्र है जो मूल रूप से क्या है कि ये सोमालिया में अवस्थित है और ये क्या है कि इसी बाब अल मंदेब जल संधि के समीप अवस्थित है। तो ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकता है। और यहाँ पर क्या है कि जो Horn ऑफ़ अफ्रीका है, इसमें अगर हम बात करें तो इधर जो इथोपियन प्लेटू है, जो इथोपिया का पठार है, और ओगाडेन जो रेगिस्तान है वो भी इसी में शामिल है। या फिर कहें कि जो सोमालियन तट है, जो इरिट्रिया और सोमालियन तट है, वो भी इसी में शामिल है। और इसी के साथ अगर इस पूरे क्षेत्र की बात करें कि आखिर इसका वैश्विक स्तर पे क्या महत्व है, तो भारत के संदर्भ में इसका काफ़ी महत्वपूर्ण है। और अगर हम बात करें तो भारत और अफ्रीकन जो कंट्री है, इनके बीच का जो संबंध है उसके दृष्टिकोण से ये अत्यंत महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये जो रेड सी वाला क्षेत्र है और इधर से हिंद महासागर का जो क्षेत्र है, इन दोनों को ये जोड़ने वाला एक प्रमुख रूट है, या कह सकते हैं कि जलीय रूट है। और यही नहीं, अगर हम बात करें तो भारत और अफ्रीका के बीच के जो संबंध है उसके विदेश नीति के केंद्र में ये शामिल है। और भारत की अपनी जो सॉफ्ट पावर इनिशिएटिव है उसके माध्यम से क्या है कि अफ्रीकी देशों से भारत जुड़ा हुआ है। और यही नहीं, इथोपिया अफ्रीका में भारत की रियायती ऋण श्रृंखला का जो सबसे बड़ा ऋण प्राप्तकर्ता देश है उसमें भी शामिल है। तो इस दृष्टिकोण से क्या है कि ये जो पूरा क्षेत्र है ये भारत के लिए महत्वपूर्ण है। यही नहीं, अगर हम शिपिंग मार्ग के दृष्टिकोण से देखें तो मध्य पूर्व में जो उत्पादित तेल है, जो यहाँ पर ऑयल का प्रोडक्शन होता है, उसका लगभग 40% इसी क्षेत्र से क्या किया जाता है कि उसका परिवहन किया जाता है। इस कारण से अगर हम देखें तो भारत के लिए ये जो पूरा क्षेत्र है ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। और दूसरी अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो सोमालिया है, इरिट्रिया है, जो इथोपिया है, इससे जुड़ा हुआ एक प्रश्न पूछ लेता है। जैसे अगर बात करें कि इनमें से कौन सा लैंड लॉक्ड देश है, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो जो इथोपिया है ये मूल रूप से क्या है कि एक स्थलबद्ध यानी कि लैंड लॉक्ड कंट्री है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और इससे जुड़े हुए जो यहाँ के कुछ प्रमुख, जैसे अगर बात करें तो आखिर जो इरिट्रिया की राजधानी है वो क्या है, ये अक्सर प्रश्न पूछता है। तो इसकी राजधानी अस्मारा है और इसकी सीमाएं जो हैं, जैसे अलग-अलग देशों की बात करें कि जैसे इरिट्रिया है, इसकी जो सीमाएं हैं वो किन देशों से लगती हैं, तो जो इरिट्रिया है ये इथोपिया से, सूडान से, जिबूती से लगती है। और ऐसे ही क्या है कि जो अलग-अलग यहाँ पर क्षेत्र हैं, जैसे अगर सोमालिया की बात करें तो सोमालिया की जो सीमाएं हैं वो कहाँ-कहाँ से लगती हैं, तो मूल रूप से क्या है कि ये इथोपिया से, जिबूती से, अदन की खाड़ी से और केन्या से लगती है। तो ये यहाँ के कुछ महत्वपूर्ण स्थान थे और उनसे जुड़े हुए जो तथ्य थे उन पर हमने चर्चा कर ली। अब बात कर लेते हैं आज के इस, इस चर्चा पे आधारित एक प्रश्न की। प्रश्न क्या है, तो प्रश्न कह रहा है कि द हॉर्न ऑफ अफ्रीका के संदर्भ में दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पहला स्टेटमेंट है कि द हॉर्न ऑफ अफ्रीका में इथोपिया, इरिट्रिया, जिबूती और सोमालिया देश शामिल हैं। दूसरा कथन क्या कह रहा है कि हॉर्न ऑफ अफ्रीका दुनिया के सबसे अधिक जो संघर्ष प्रवण और जो नाजुक क्षेत्र है उनमें शामिल है। तीसरा कथन है द हॉर्न ऑफ अफ्रीका लाल सागर की दक्षिणी सीमा के साथ तथा अदन की खाड़ी के दक्षिण में ये स्थित है और यह क्षेत्र अफ्रीका का सबसे पूर्वी प्रक्षेपण है। और चौथा कथन कह रहा है कि द हॉर्न ऑफ अफ्रीका के समीप जो बाब अल मंदेब जल संधि है ये लाल सागर को अदन की खाड़ी के यानी कि ये जो दोनों जल निकाय हैं इनको जोड़ने का काम करती है। और फिर कहा जा रहा है कि उपर्युक्त में से कितने कथन सत्य हैं। पहला विकल्प है केवल एक, दूसरा विकल्प है केवल दो, तीसरा है केवल तीन और चौथा है केवल चार। तो इस तरह से हमने देख लिया कि जो Afar Triangle है अफ्रीका का वो क्यों चर्चाओं में है, इससे जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं जो आपकी परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं उन पर हमने संक्षिप्त रूप से चर्चा कर ली। तो इस एपिसोड में इतना ही। अगर आपको इससे जुड़े हुए अन्य जो इन्फॉर्मेशन है या जो अन्य पहलू है उसकी जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट के माध्यम से मैसेज कर सकते हैं। तो आज आप हमारे साथ बने रहें, इसके लिए धन्यवाद।